इस वीडियो में हम लोग देखेंगे इस चैप्टर में जो नहीं टॉपिक्स एड हुई है जैसे गल्फ वार, अफगानिस्तान इशू, आडवी स्प्रिंग, मिडिल इस क्रैसेज उन टॉपिक्स पर जो एमसी क्यू बनते हैं मैं इन वीडियो में लेके आऊंगा यह हमारा पार्ट 5 है, इसके बाद एक और पार्ट आएगी, पार्ट 6 और अल टुगेदर इस चैप्टर में जो एमसी क्यू जो होंगे, वो 150 नहीं, अप्रॉक्स 200 जाएंगे यह चली सुरू करते हैं, पाश कुशन, यह हमारा कुशन नमार 146 है, क्योंकि यह पार्ट 5 है तो होसनी मुबारक had been in power in Tunisia since 1979, तो होसनी मुबारक power में थे, Tunisia में, 1979 से power में थे यह गलत है, क्योंकि होसनी मुबारक 1979 से नहीं, वो 1979 से Tunisia में नहीं, वो Egypt में power में थे, वो Egypt में power में थे तो statement यह गलत है, his rule was collapsed as a result of massive democratic process और इनका जो rule है वो खत्म हो गया, because काफी सारे लोगों ने democracy के लिए protest करने लगे, बिलकुल यह correct है आपको यह याद रखना होगा, कि Arab Spring के टाइम में हम लोग आगे देखेंगे, Arab Spring के टाइम में काफी सारे countries में democracy के लिए और भी ज़्यादा rights के लिए protest होंगे ऐसे ही rights जो है, यह Egypt में भी होंगे, जिसके कारण होसनी मुबारक अपना seat जो है, वो lose कर देंगे तो हमें correct find करनी है, only two is correct, option B Assertion Region Some observers were calling first gulf war a video game war, तो कुछ observer first gulf war को video game war बोल रहे थे, बिलकुल यह सही है Reason, viewer around the world watching the destruction of Iraqi forces live on the TV in confront of their living rooms, तो जो TV जो देखने वाले जो लोग है, वो लोग वर्ड के अलग अलग कॉर्नर में अपने घरों में बैठके, वो बहुत ही आराम से वो जो है, यह पूरा यह जो war हो रहा था, first gulf war जो हो रहा था, उसे अपने घरों में बैठके देख रहे थे उस समय हुआ यह कि USA के साथ में काफी सारे group of country थे, वो इराग के उपर जब attack कर रहे थे, यह सब कुछ जो है वो टेलेवीजन में टेलीकास्ट किया जा रहा था, टीवी में दिखाया जा रहा था, अब दुनिया भर के लोग अपने घरों में बैठके उसे देख रहे थे, तो इसी लिए हम लोग इसे वीडियो गेम वार भी बोलते हैं, क्योंकि यह पूरा इवेंट जो है, एक तरह से गेम की तरह नजरा आ रहा था, तो रिजन बिल्कुल करेक्ट है, तो यहां एंसर होगा option A, फर्स्ट गल्फ वार तुक प्लेस, तो फर्स्ट गल्फ वार जो ह यह कब हुई थी, फर्वरी 1991, फर्वरी 1990, फर्वरी 1993 या फिर अगस्ट 1991, आपको याद रखना है, यह इवेंट हुई थी, फर्वरी 1991 में, option B, the twin tower of the world trend center is in, तो यह जो twin tower वाली जो building है, जिसके उपर 9-11 वाली attack हुई थी, तो यह कहां है, वासिंग्टन, लंडन, न्यू यॉर्क, डेन्मार्क, एरक टैंसर है, option C, न्यू यॉर्क, न्यू यॉर्क जो है, USA में है, और वहाँ पर यह 9-11 वाली attack हुई थी, आपको याद कारे country में कैसे हम लोग इंडिया में हम लोग कैसे follow करते हैं, हम लोग पहले date लिखते हैं, फिर month लिखते हैं, और फिर year लिखते हैं, USA में वो लोग पहले month लिखते हैं, फिर day लिखते हैं, बाद में year लिखते हैं, तो पहली वाली यह जो है, यह month है actually, 9 मतलब September, और 11 जो है 9-11, 9 मतलब September, September 11 तो होगी, इसे हम लोग कर सकते हैं, September में जो है option B 2001, 11 September 2001 में ये जो है ये attack हुई थी, highway of death is a road between, ये जो highway of road है, ये कहाँ, ये road कौन से दो प्लेस को connect करती है, तो हम लोग देखेंगे, यहां correct answer होगा, option B, kuwait and basura, actually ये है क्या, आपको याद रखना होगा कि USA ने attack किया था इराक के उपर, first Gulf War के time में, USA ने attack किया था इराक के उपर, बाद में जब इराक की forces जो पीछे आने लगी, इराक की forces जब अपने, जहां पे उन्होंने actually occupy किया था ku कुएत को वहां से बाहर निकल के जब जाने लगी, तो जब वो एक रास्ते में थे, तो USA की जो military जो थी, defense जो थी, उन्होंने काफी attack किया था, उन forces के उपर, तो वहां पे काफी लोगों की unfortunate death भी हुई थी बिल्कुल, तो इसलिए इसे highway of death बोलते हैं, तो यह है कहा, कुए तो इन बास्रा को connect करते हैं, डैस आर्मी वास अटक्ट बाइ अमेरिकन दूरिंग फर्स्ट गल्फ वार इन फेवरी 1991, फर्स्ट गल्फ वार जो है, इस समय USA ने अटक किया था, इराकी फोर्सेस के उपर, तो इराकी आर्मी जो है, उनके उपर अटक की गई थे, अमेरिका के दौरा, और यह पूरा इवेंट हुआ था, याद रखना है आपको, date, फर्वरी 1991, find incorrect, इराकी आर्मी वास अटक्ट बाइ अमेरिकन दूरिंग फर्स्ट गल्फ वार इन फर्वरी 1991, वन दे वर रिटर्निग, तो बिलकुल इराकी फोर्सेस जब रिटर्न हो रही थी, a war crime and a violation of Georgia Convention, देखो, जब war होती है, तो war करने के लिए भी कुछ rules and regulations होते है, जब दो कंट्री के बीच में जब war होती है, तो वहाँ भी कुछ rule and regulation जो है, वो follow करना होता है, और ये सारा, ये सब कुछ कहा mention है, Georgia Convention में नहीं, ये mention है, ये mention है, ये वाली जो mention है, ये है जेनेवा convention में, जो जेनेवा convention में इन wars लेकरा के rules को लेकर के काफी कुछ rules है, तो ये statement गलत हो गई, हमें incorrect find करना है, तो incorrect कौन सी हो जाएगी, 2, that is B, Iraq invaded Kuwait, तो Iraq के उपर में, Iraq ने Kuwait के उपर कब attack किया था, हम लोगों ने देखा, first Gulf War में क्या हुआ था, USA ने attack किया Iraq के उपर, USA ने attack क किया Iraq के उपर, because Iraq ने attack किया था, कुवेत के उपर, और ये वाली जो attack हुई थी, ये आपको याद रखना है, ये ये हुई थी, August 1990 में, तो August 1990 में, एराक ने attack किया कुवेत के उपर, और कुवेत को बचाने के लिए USA ने Iraq के उपर attack किया, February 1991, और ये वाली event को हम लोग बोलते है first Gulf War United Nation mandated the liberation of Kuwait from Iraq by force तो यसा भी हम लोग ने देखा कि Iraq ने attack किया था Kuwait के उपर में Iraq ने जो है वो attack किया था Kuwait के उपर में तो सबसे पहले World के काफी साभी leaders ने मिल करके Iraq को समझाने का कुछिस किया कि यह जो attack है वो उसको रोक दे यह जो उन्होंने occupy कर लिया था उन्हें invade कर दिया था Kuwait के उपर उसको वो बंद करे United Nation भी वो Iraq को समझा रही थी कि यह बंद करो तुम Kuwait के उपर attack मत करो वहाँ से बाहर निकलो लेकिन Iraq नहीं माना Iraq की जो leaders थे वो नहीं माने तो finally United Nation ने agree कि अब हम लोग force का use करेंगे तो काफी सारे country के force मिल करके वो जो है वो Iraq के उपर attack करेंगे तो SSN बिल्कुल correct है diplomatic attempt failed at convincing Iraq to quit its aggression बिल्कुल starting में हम लोग देखेंगे कि काफी सारे leaders ने Iraq को समझाने का कुछिस किया कि यह जो aggression उन्होंने किया है यह जो aggression दिखाया है कुएक के उपर attack करके यह उसको बंद करें लेकिन Iraq नहीं माना तो finally इस कारण देखेंगे कि United Nation जो है वो अपना यह declare करेंगे कि हम लोग अब force का use करेंगे अब Iraq के आगेंश्ट बिल्कुल reason भी correct है अब बिल्कुल सही explanation है option A who was the president of USA during first gulf war the first gulf war के टाइम में USA के president कौन थे तो correct answer होगा George H.W. Bush पाकि जो यहां तीन president है USA के आप मुझे बताओ कि जब NATO का form हुआ था NATO की जब formation हुई थी तब इन में से कौन president थे USA के आप मुझे comment करके बताओ during 9-11 attack a aircraft crashed into the Pentagon building in Arlington, Virginia 9-11 वाली जब attack हुई थी USA के उपर में तो उसमें हुआ ये था कि वहाँ पे कुछ hijackers ने कुछ hijackers ने कुछ aircraft को hijack कर लिया hijack करके USA के different different parts में जाकरके उन्होंने उन aircraft को crash कर दिया गिरा दिया, collapse कर दिया इससे काफी लोगों के death हुई थी तो जब एक जो aircraft जो थी वो गई थी कहां Pentagon building में USA की Pentagon building में वर्जीनिया जहां पे वर्जीनिया में है तो बिल्कुल ये correct है तो Pentagon building क्यों famous है विकास Pentagon building जो है ये USA का Education Department का Headquarter है, ये गलत है Education Department का नहीं, Defense Department का Headquarter है, तो ये वाली गलत है हमें correct find करना है तो only one is correct, option A Group of how many country fought against Iraq तो हम लोग ये देखेंगे कि Iraq जो है ये जब Kuwait के उपर attack करेगा तो पहले तो Iraq को समझाया जाएगा कि ये वो बंद करे लेकिन जब Iraq नहीं मानेगा तब United Nation जो है ये काफी सारे country का एक group बना करके ये जो है force use करेंगे Iraq के against तो उस total ये जो group जो थी इसमें total कितने country थे 32, 38, 34 या फिर United Nation की सभी country थी ये मुझे आप comment करके बताओ आपके book में given है आप मुझे ये comment करके बताओ कि कितने country ने मिल करके Iraq के उपर attack किया था तो ये जो बहुत सारी countrys की जो group थी जो Iraq के उपर attack कर रहे थी इसमें total soldiers कितने थे तो इसका करेक टेंसल होगा option C 6,60,000 total 6,60,000 जो है ये soldiers थे जिन्होंने Iraq के उपर attack किया था और ये coalition force थी मतलब इसमें बहुत सारे countries के इसमें बहुत सारे countries के जो है soldiers यहाँ पर प्रिजन्ट है United Nation Operation Against Iraq in 1991 was called United Nation ने ये जो Operation किया था इराक के अगेंस्ट में इराक के उपर जो attack किया था तो इस Operation का नाम क्या था Operation Delta Storm, Operation Desert Strong Operation Desert Smoke Operation Desert Storm correct answer है option D Operation Desert Storm WHO let the UN coalition against Iraq तो इराक के उपर जब attack हुआ था तो इस पूरे event को कौन से person ने lead किया था Norman, Sekhverjkov, Norman Love, Gamal, Abdel Nasser none correct answer है option A इन्होंने lead किया था इस पूरे coalition को United Nation की जो coalition force थी उनको lead किया था Norman, Sekhverjkov fine, correct the government of Saddam Hussein felt swiftly under the US attack आपको एक चीज बहुत अच्छे से याद रखनी है Iraq के उपर जो है एक तो attack होगी 1991 वाली जिसे हम लोग बोल रहे है first gulf war इसके बाद भी फिर एक और attack होगी इसके बाद जो है 2003 में भी एक attack होगी USA attack करेगा तो first gulf war attack में तो reason क्या था क्योंकि Iraq ने kuwait के उपर annex कर लिया था kuwait को कबजा कर लिया था 2003 में क्यों attack करेंगे USA Iraq के उपर because USA का कहना ये रहेगा कि Iraq जो है Iraq जो है ये बना रहा है WMD WMD का मतलब है weapon of mass destruction तो USA ये बताएगा दुनिया भर को दुनिया के लोगों को कि Iraq WMD बना रहा है हम लोग उसको रोकने के लिए उनके उपर attack कर रहे है तो USA जब attack करेगा 2003 में तो उस समय हम लोग देखेंगे कि Iraq के जो president रहेंगे Saddam Hussein वो बहुत आराम से USA उनको हटा देगा तो बिलकुल ये correct है USA has not been able to pacify Iraq USA ने तो attack करके Saddam Hussein को power से हटा दिया बिलकुल लेकिन उसके बाद Iraq में situation बहुत खड़ाब हो जाएगी काफी violent हो जाएगी और ये पूरी event को USA pacify नहीं कर पाएगा USA जो है इसे सांत नहीं कर पाएगा तो बिलकुल ये भी correct है A full-fledged insurgency against UN occupation was ignited in Iraq और ये पूरी event के बाद में Iraq में काफी सारे जो groups होंगे वो USA को अपना दुस्मन मानने लगेंगे और उनके उपर attacks भी करेंगे ये भी correct है तो हमें correct फैंड करना है All are correct Option D Norman Sechvarskov who let the UN coalition against Iraq was from which country तो ये जो person है इन्होंने जो UN की coalition को lead किया था against Iraq तो ये कौन से country थे USSR, USA, Britain, India Correct answer है Option B USA In coalition force Dash percent of the were from the US United Nations की जो coalition force थी उसमें total कितने percent अमेरिका से soldiers थे हम लोग ने अभी देखा लगभग 6,60,000 soldiers थे total 6,60,000 soldiers थे 19 से About 75% soldiers जो थे वो सिर्फ US के थे अब आकी 25% जो है अलग-अलग countries के थे तो हमारा answer है Option B 75% जो है वो US के soldiers थे Who was the Iraqi president during first gulf war? The first gulf war जब हो रही थी तो उस समय Iraq के president थे Option A Saddam Hussein The first gulf war revealed the vast technological gap that had opened up between the US military capability and that of other states तो बिल्कुल first gulf war जब हो रही थी और अमेरिका जब attack कर रहा था Iraq के उपर में तो बाकी सारे country जो पूरे world थे वो काफी shocked थे वो काफी हैरान थे USA military की technology के देख करके USA military बहुत सारे नए-ने technology की weapons यूज कर रहे थे और ये देख करके पूरी दुनिया जो है वो काफी हैरान थी उनको ये लग रहा था कि हम लोग तो काफी पीछे है और United States जो है वो technology में काफी आगे बढ़ चुका है तो बिलकुल ये true है तो first gulf war which country was using smart bomb तो first gulf war के time में कौन सी country जो है वो smart bomb यूज कर रही थी तो अभी हम लोग देखा कि first gulf war में USA की technology को देख करके पूरी दिनिया हैरान थी पूरे दिनिया शौक थी USA कितना ज़्यादा technology development कर चुका है तो वो यूज कर रही थी smart bomb तो हमारा जो यहां पर answer होगा option B USA Some observer were calling first gulf war a mobile war कुछ observer जो है वो first gulf war को mobile war जो है ये बोलते है mobile war नहीं वो उसे बोल रहे थे computer war mobile war नहीं computer war तो इसर जन रॉंग है during first gulf war USA was using smart bomb तो बिलकुल USA जो है वो smart bomb यूज कर रहे थे तो smart बोलने का मतलब यह है कि उसमें काफि सारी ऐसे technology रही होगी जिसमें computer यूज हो रहे हैंगे इसलिए उसे computer war भी बोलते है तो reason तो correct है लेकिन answer रॉंग है तो हमारा answer होगा A is false, R is true option D during first gulf war dash coverage was done देखो जब first gulf war हो रही थी अमेरिका और अमेरिका के साथ में काफि सारी country जब इराक के उपर जब attack कर रहे थे वो लोग तो एक चीज़ नोटिस करना है कि जब ये पूरा event चल रहा था तो दुनिया भर के reporters जो है वो पूरे event को live coverage दे रहे थे पूरे event की video बना रहे थे और उसे टेलिस कार्ट कर रहे थे टीवी में यानि कि वो लोग टीवी में ये सारी event जो है तो यानि कि टीवी की coverage बिल्कुल बहुत ही वाइड इस्प्रेड टीवी की coverage की गई थी तो हमारा answer होगा option A वाइड इस्प्रेड टेलिवीजन coverage was done find incorrect during first gulf war the US may actually have made profit from the war तो जब ये first gulf war हुआ आपको पता होगा कि जब कभी भी war होती है तो बहुत पैसा खर्चा होते है बहुत पैसा लगता है war में क्योंकि weapons जो है बहुत महंगे होते है तो first gulf war जब हुआ तो उस समय USA को ये war करके actually profit हुआ फायदा हुआ तो बिल्कुल ये correct है बिल्कुल USA को फायदा हुआ ऐसे कुछ reports है जहां बताई जाती है कि USA को फायदा हुआ था according to many reports US received more money from country like Germany, Japan and Saudi Arabia तो Germany, Japan, Saudi Arabia और भी काफी साइर countries ने USA को fund provide किया USA को पैसे समदत किया और USA ने इस पैसे का use किया गल्फ war में तो बिल्कुल ये भी correct है हमें fine करना है incorrect तो यहां incorrect कोई भी नहीं है option D, none अलकाइदा और terrorist organization strongly influenced by extremist ideas हम लोग यह देखेंगे कि United States के ऊपर में कुछ attacks होंगी 9-11 वाली जो है यह attack होगी और यह पूरे event के पीछे जो organization जो होगी वो होगी अलकाइदा कौन सी organization होगी अलकाइदा और यह organization belong करेगी अफगानिस्तान से यह organization जो है यह belong करेगी अफगानिस्तान से और यह बहुत ही extremist person थे इनकी जो religious जो mentality थी वो बहुत ही ज़्यादा extremist थी तो बिलकुल यह true है next most of the soldier in operation desert storm was from which country तो अभी थोड़ी देर पहले हमोग ने देखा कि about 75% country जो थी यह operation desert storm क्या है यह वही operation है जिसमें United Nation ने क्या किया था Iraq के उपर attack किया था reason क्या था कुवेत को जो है बचाना था कुवेत को safe करना था तो इसमें जो सबसे ज़्यादा country थी most soldiers थे वो थे अमेरिका के option B USA के थे आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे request करूँगा कि अगर आपने channel को subscribe नहीं किया है तो आप kindly channel को subscribe करें अगर आपकी कोई doubt inquiry होती है तो आप telegram पे मुझसे पूछ सकते हैं वहाँ पे मैं quiz को जो है upload करता हूँ इसके अलाबा पी डिएफ share करता हूँ तो आप मुझे वहाँ पे जोड़ सकते हैं प्रेसिडेंट क्लिंटन ordered which operation जो प्रेसिडेंट क्लिंटन जो है USA के प्रेसिडेंट थे ये तो इन्हेंने कौन सी operation को launch किया था infinite goal finite reach infinite revenge infinite reach correct answer है option 4 infinite reach ये जो operation था ये इस operation में USA ने बहुत सारी missile attack की थी terrorist group के उपर में जो थे अफगानिस्तान में और सुडान में तो USA ने बहुत सारी missile launch की थी अफगानिस्तान और सुडान में और इस event को ही इस operation को ही बोलते हैं infinite reach Arab Spring started by people which turned into a religious movement so ये जो Arab Spring वाली जो event हुई थी ये event में हम लोग देखेंगे कि लोग जो है वो protest कर रहे थे और ये finally protest convert हो गई एक religious movement में नहीं religious movement नहीं ये एक political movement में convert हो गई थी यानिकि असरसन रॉंग है people consider the existing problem as a outcome of autocracy dictatorship in their country जो लोग थे Arab Spring में जहां पर ये problem जो हुई थी वहां के country लोगों का सोचना ये था कि उनके country में autocracy है उनके country में proper democracy नहीं है और यही कारण है उनके सभी problems का तो बिल्कुल ऐसा बिल्कुल सोचना था उनका reason correct है हमारा answer होगा option D A is false, R is true on 11 September 2001 how many American commercial aircraft were hijacked तो जब 9-11 वाली attack हुई थी USA के उपर में तो टोटल कितने American aircraft को hijack करके ये attack किया गए था 2, 4, 5, 10 correct answer है option B, 4 9-11 on 11 September 2001 how many hijackers took control of American commercial aircraft flew them into important building in the US तो टोटल कितने तेश्ट थे जिन्होंने जो ये event में involved थे जिन्होंने वो 4 plane को hijack किया finally ये 9-11 वाली जो ये event होई उसको complete किया तो टोटल कितने ऐसे hijackers थे correct answer है option C, 19 ये हमारा part 5 था अभी ये complete नहीं हुई है अभी मैं part 6 लेके आओंगा part 6 लेके आओंगा और जिसमें और भी जो remaining questions जो है वो cover किये जाएंगे तो जो new topics add हुई है ये वाली तो इसमें approximately 50 questions होगी सिर्फ new topic के उपर में और total अगर हम लोग देखे end of bipolarity जो chapter है इस chapter की total 150 नहीं इसकी question जो है about 200 जाएगी ठीक है so at the end इस video को यहां खत्म करते हैं और जाने से पहले मैं फिर से request करूँगा आप kindly channel को आप subscribe करें Thank you